दोस्तों Pvc aadhar card आपके होम एड्रेस पर कब तक आ जाएगा उसको आप आपके मोबाइल के जरिए ऑनलाइन से उसका डिलीवरी स्टेटस को tracking करके आप पता लगा सकते हैं कि आपका जो Pvc aadhar card है वो आपके एड्रेस पर कब तक आ जाएगा। और दोस्तों इस वीडियो पे मैं आपको Pvc aadhar card का डिलीवरी स्टेटस को tracking करने का पूरी प्रोसेस दिखाने जा रहा हूँ। तो चलिए बिना किसी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों उसके लिए आपको आपके मोबाइल पे कोई भी एक ब्राउजर में आपको चले जाना है, जाके आपको टाइप करना है my Aadhaar dot U I D I dot G O V dot in. इस तरह से आपको टाइप करके सर्च करना है और सर्च करते ही दोस्तों माई आधार का पोर्टल आपका सामने ओपन हो जाता है और आपको यहाँ पे कुछ इस टाइप का इंटरफेस आ जाता है और आपको नीचे आ जाना है। नीचे आके आपको यहाँ पे देखिए आपको देखने को मिलेगा कि check Aadhaar PVC card order status, तो इसमें आपको क्लिक करना है। Check Aadhaar PVC card order status में आपको क्लिक करना है और इसमें क्लिक करने के बाद देखिए दोस्तों यहाँ पे आपको एंटर एस आर एन, यानी दोस्तों आपने ऑनलाइन से जब Aadhar pvc card को ऑर्डर किया था तो आपको एक एस आर एन नंबर यानी सर्विस रिक्वेस्ट नंबर आपको मिला हुआ होगा। उस सर्विस रिक्वेस्ट नंबर कुछ इस टाइप का होगा दोस्तों। यहाँ पे देखिए ट्रांजेक्शन सक्सेस, नीचे में एस आर एन नंबर, तो ये एस आर एन नंबर को आपको कॉपी करना है, ठीक है। इस नंबर को आपको यहाँ पे डाल देना है और ये एस आर एन नंबर यहाँ पे डालने के बाद दोस्तों आपको नीचे जो कैप्चा कोड आपको देखने को मिल रहा है, ये कैप्चा कोड फिलअप करके आपको यहाँ पे सबमिट में क्लिक कर देना है। और सबमिट में क्लिक करते ही दोस्तों आपको नीचे में आपका Aadhar pvc card का ऑर्डर स्टेटस आपको देखने को मिल जाता है। सबसे पहले तो आपका एस आर एन नंबर रहेगा, उसके बाद आपने कब आपका Aadhar pvc card को ऑर्डर किया था वो डेट आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद में आपको करंट स्टेटस के जगह पे दोस्तों अगर आपका प्रिंट इन प्रोसेस दिखने को मिल रहा है, उसका मतलब है कि दोस्तों आपका जो Aadhar pvc card है वो अभी तक बना हुआ नहीं है, उसको बनाने के लिए यानी अंडर प्रोसेस में वो बनाने के लिए, ठीक है। तो अगर आपका Aadhar pvc card को बाई पोस्ट के थ्रू भेज दिया गया है तो दोस्तों आपको यहाँ पे करंट स्टेटस के जगह पे आपको यहाँ पे डिस्पैच दिखने को मिल जाता है। और उसके बाद नीचे में एयरवे बिल नंबर के जगह पे दोस्तों speed post tracking ID number दिया हुआ रहेगा, जिसे हम एयरवे बिल नंबर कहते हैं, ठीक है। तो उस एयरवे बिल नंबर आपको यहाँ पे दिया हुआ रहेगा, उसको आपको कॉपी करना या तो नोट करना। अगर आपको यहाँ पे स्पीड पोस्ट नंबर यानी एयरवे बिल नंबर आपको देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन आपने Aadhar pvc card order किया हुआ बहुत दिन हो चुका है, तो ऐसे में क्या होगा कि दोस्तों आपको और एक ट्रिक्स लगा के आपका स्पीड पोस्ट नंबर यानी एयरवे बिल नंबर को आप निकाल सकते हैं। उसके लिए दोस्तों आपको क्या करना होगा कि आपको सिंपली आपका जो आधार यानी यू I D I का जो एग्जीक्यूटिव पर्सन है, कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव पर्सन से आपको बात करना होगा। बात करके आप उनसे एयरवे बिल नंबर आप ले सकते हैं। उसके लिए यहाँ पे देखिए वन नाइन फोर सेवन नंबर पर आपको कॉल करना है। कॉल करके आपको जब कॉल लग जाएगा, कॉल कनेक्ट हो जाएगा, उसके बाद में आपको यहाँ पे कुछ दबाने के लिए कहा जाएगा। तो इसमें से दोस्तों आपको सुनते रहना है, ठीक है। जब आपको नाइन दबाने के लिए कहेगा तो नाइन को प्रेस करना है। नाइन प्रेस करते ही दोस्तों आप आधार का जो कस्टमर एग्जीक्यूटिव पर्सन है उनसे आप जुड़ जाएंगे और उनसे आप बात करके आपका एस आर एन नंबर बता के आप उन उनको आपका जो एयरवे बिल नंबर है यानी स्पीड पोस्ट tracking नंबर है उसे आप निकाल सकते हैं या ले सकते हैं, ठीक है। जब आपको वो एयरवे बिल नंबर मिल जाएगा उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली फिर से आपको गूगल पे आ जाना है। यानी दोस्तों एयरवे बिल नंबर के जरिए आपका Aadhar pvc card का डिलीवरी स्टेटस को आप पता कर सकते हैं, tracking कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों जब आपको एयरवे बिल नंबर मिल जाएगा उसके बाद आपको गूगल पे आ जाना है। गूगल पे आके दोस्तों आपको यहाँ पे टाइप करना है India post dot G O V dot in, India post dot G O V dot in type करके सर्च करते ही दोस्तों आपका सामने इंडियन पोस्ट का वेबसाइट ओपन हो जाता है और ओपन होते ही दोस्तों आपको देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पे दोस्तों आपको ये जो कंसाइनमेंट है इसको आपको सिलेक्टेड रखना है। उसके बाद में जो नीचे का बॉक्स है उस बॉक्स में आपको जो एरिया बिल नंबर मिला था उस एरिया बिल नंबर आपको यहाँ पे डाल देना है। एरिया बिल नंबर को यहाँ पे आपको डाल के दोस्तों जो नीचे आपको जो नंबर आपको देखने को मिल रहा है इस नंबर में से दोस्तों आपको चेक करना है ऊपर में क्या लिखा हुआ है। यहाँ पे आपको थर्ड नंबर एंटर करने के लिए कहा गया है, यानी ये जो नंबर है इस नंबर में जो थर्ड नंबर है वो नंबर बॉक्स में आपको डालना होगा, नहीं तो इस बॉक्स के यहाँ पे आपको बगल में इसको टच करके प्रेस करके इसको चेंज कर सकते हैं। चेंज करने के बाद जो यहाँ पे मैथ्स आएगा उस मैथ्स को सॉल्व करके आपको यहाँ पे बॉक्स में डालना है, डाल के आपको ट्रैक नाउ में क्लिक करना है। उस और ट्रैक नाउ में जब क्लिक करेंगे तो दोस्तों आपका जो एरिया बिल नंबर है उसका पूरा डिटेल्स यहाँ पे निकल के आ जाएगा। और यहाँ पे डिटेल्स को tracking होने में थोड़ा वक्त लेता है, थोड़ा टाइम लेता है आपको, इसलिए दोस्तों आपको यहाँ पे ट्रैक नाउ में क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे दस सेकेंड से लेकर दो मिनट तक का इंतजार करना पड़ सकता है, इसलिए आपको इंतजार करना है। और इंतजार करने के बाद अंत में आपका यहाँ पे जो tracking प्रोसेस है वो कंप्लीट हो जाता है और आपका सामने इस तरह से डिटेल्स निकल के आ जाता है। और उसके बाद आपको ये प्रॉपरली आपको ट्रैक करने के लिए, पता करने के लिए आपको पूरा नीचे आ जाना होगा। यहाँ पे जो डिटेल्स आपको देखने को मिल रहा है ना, इसका आपको टोटली नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद आपको सबसे पहले यानी नीचे आपको यहाँ पे देखने को मिले, देखिए इवेंट आइटम बुकड, और ये आइटम बुकड का मतलब जो Pvc aadhaar card था वो पोस्ट ऑफिस में बुक हुआ था। ऊपर में देखिए जो डेट है इस डेट में पोस्ट ऑफिस में बुक हुआ था पीवीसी कार्ड को, ठीक है। जो आधार के ओर से यूआईडीएआई के ओर से पीवीसी कार्ड को पोस्ट ऑफिस में बुक कर दिया गया था मेरे एड्रेस के लिए, वो डेट आपको देखने को मिल जाएगा। और ऊपर की ओर आते रहेंगे तो आपको यहाँ पे आपका जो आधार पीवीसी कार्ड है वो बाई पोस्ट के थ्रू कहाँ तक आप पहुँचा है, यानी कौन सा कौन सा लोकेशन में आ गया है, वो पूरा डिटेल्स आपको देखने को मिल जाता है। और अगर आप दोस्तों पूरा ऊपर में अगर आप यहाँ पे आएंगे तो यहाँ पे आपको आपका जो अगर बगल का नियरेस्ट आपका जो पोस्ट ऑफिस है उस पोस्ट ऑफिस में आपका आधार पीवीसी कार्ड आ गया है तो दोस्तों आपको यहाँ पे आपका पोस्ट ऑफिस का नाम दिया हुआ रहेगा और कौन सा डेट में आ गया वो डेट भी आपको देखने को मिल जाएगा। अगर आपका बगल का पोस्ट ऑफिस में नहीं आया तो दोस्तों आपका उसके अलावा आपके डिस्ट्रिक्ट का जो हेड पोस्ट ऑफिस है वो हेड पोस्ट ऑफिस में आ गया है तो दोस्तों आपका हेड पोस्ट ऑफिस का नाम रहेगा, उसके बाद वो डेट रहेगा, ठीक है। अगर आपका हेड पोस्ट ऑफिस में आ गया है तो दोस्तों आपको उसी वक्त क्या करना है, आपका ये एरिया बिल नंबर आपके बगल के पोस्ट ऑफिस में जाके दे देना है कि ये नंबर से मेरा आधार पीवीसी कार्ड आ रहा है, तो आ गया तो जल्दी से डिलीवरी कर देना। तो इस तरह से आप करने से आपको जल्दी ही जल्दी आपका आधार पीवीसी कार्ड मिल जाता है। नहीं तो कभी-कभी दोस्तों आपको किसी प्रॉब्लम की वजह से आपसे कांटेक्ट कर ना पाने की वजह से आपका जो पीवीसी कार्ड है वो रिटर्न हो जाता है। इसलिए आपको ये स्टेप लेने से आपका जो आधार पीवीसी कार्ड है वो जल्दी से आपको मिलने का चांस रहता है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि Pvc Aadhaar card delivery status को tracking करने का प्रोसेस आपको पता चल चुका है। और दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा ताकि आपको इस तरह का नया नया अपडेट मिलता रहे।